विधान परिषद के nagpur स्थानीय निकाय चुनाव की मतगणना मंगलवार को होगी। इसके लिए प्रशासन ने सुरक्षा के कड़े बंदोबस्त किए हैं। चुनाव से पूर्व चले सियासी ड्रामे के चलते परिणाम पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं।
यह देखना बेहद दिलचस्प होगा कि ऐन समय पर कांग्रेस द्वारा समर्थन पाने वाले मंगेश देशमुख पहली पसंद के वोट पाकर कोटा पूर्ण करते हैं या फिर चंद्रशेखर बावनकुले जीत दर्ज कर जिले की राजनीति की तस्वीर बदलते हैं। देखना यह भी होगा कि क्या रविंद्र भोयर को वोट मिलते हैं। करीब 12 वर्ष बाद प्रत्यक्ष मतदान हुआ और यह मतदान अंठानवे दशमलव नौ तीन प्रतिशत रहा। इसमें दो सौ तिरासी महिला और दो सौ इकहत्तर पुरुष मतदाता शामिल थे। मतगणना के समय वैध मतदान के आधार पर कोटा तय किया जाएगा। प्रथम वरीयता के मतों के साथ कोटा पूर्ण करने वाले प्रत्याशी को विजयी घोषित किया जाएगा। लेकिन किसी भी प्रत्याशी ने पहली वरीयता के वोट से कोटा पूरा नहीं किया तो वोटों की गिनती दूसरी वरीयता क्रम के आधार पर की जाएगी। इसमें कोटा पूर्ण करने वाला प्रत्याशी विजयी होगा। वहीं मतगणना से पहले अवैध वोटों का पता लगाया जाएगा। प्रथम वरीयता क्रम न दर्शाने, वरीयता क्रम को शब्दों में दर्ज करने, गलत संख्या लिखने, अलग पेन का उपयोग करने आदि कारणों से मत अमान्य हो सकता है। मतगणना की शुरुआत में 25-25 के बंडल बनाकर अवैध वोटों को अलग किया जाएगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur।